बारत के निया पालिका की सबसे बड़ी सजा फांसी जिसको सुनका लोगों के रूख आप जाते हैं जिसे सुनने के बाद जज भी पैन की निव तोड़ देता है पुरदेश को साथ साल से जिसका इंतिजार था अब वो पूरा होने जा रहा है जी हां निर्विया के चारों गुनेगारों अक्षे कुमार, विने शर्मा, मुकेश, पवन गुपता को 22 परवरी को सुबह साथ आपके साथ सुनील चौहान, 16 दिसंबर 2012 को देश की राजधानी में एक ऐसी घटना घटी थी जिसने पूरदेश को जग जोर कर रख दिया था, सड़क से लेकर संसर तक, महनगरों से लेकर कस्वों तक, हर जगेस घटना को लेकर रोश था और आरूपियों को सजा देने के पूरा देश बहुत आगे आगया था और आवाज बुलंद कीती, तो चलिए हम आपको दिखाते हैं, निर्विया के गैंग रेप की घटना की पूरी कहानी निर्विया के इंसाफ की तारीक आगई, साथ साल, एक महिना, नौ दिन पापियों के अंत्काव फर्मान आ गया, निर्विया के गुनेगारों की फासी पर महत, साथ साल बाद निर्विया को आखिर मिला इंसाफ, 22 जनवरी को सुबह साथ बज़े दी जाएगी, तिहार जेल में फासी, पर्टियाला हाउस गोट ने जारी किया है, डेथ वारेंट, फासी से पहले एक बार आरोपी मिल सकते हैं, परिवार से, आखर कैसे होती है, फासी से पहले की अंतिम्राद, बिहार के बकसर में तयार हो रहा है, फासी का फंदा, निर्विया की माता पिता ने कहा, बेटी को न्याय मिल गया, इस तरह के फैसरे से अप राधी डरेंगे, 16 दिसंबर 2012, दिल्ली में वो काफी और भेंका रात थी, जो निर्विया की परिवार को जिन्दगी भर के लिए गम दे कर चड़ी गई, जी हां, लेकिन आब उन सभी निर्विया के पापियों का हिस्साब हो क्या है, निर्विया के गुनिगारों ने कानून के दाव पेश को खुब आजमाया, लेकिन उसका एक भी ना चला, एक फिजियो थेरेपिस्ट डॉक्टर के साथ कुछ दरंदों ने गैंगरेव कर अपने हवस का शिकार बनाया, और कुछ दिन बाद तो वो इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई, लेकिन जाते जाते इस देश को तमाम सवाल दे गई, जिन लोगों ने निर्व्या की अस्मिता को तार-तार किया था, उन्हें अब पट्याला हूस कोट ने पांसी की सजा सुनाई है, 22 जिन्वरी को सुबह साथ बजे तिहार जेल में पवन जलाद इनको फांसी देगा, इस गटना पर हर नुकर, गड़ी, चौराहे, मैं गुस्सा था, पांसी देने से पहले जेल में कई दिन पहले तैयारियां शुरू कर दी जाती हैं, श्रक्ति से नियमों का पालन भी किया जाता है। पांसी की डराबनी कहानी क्यादी को अकेले रखा जाता है। आकरी इच्छा पूछी जाती है। रोज मेडिकल टेस्ट किये जाती है। जलात पांसी घर को एक दिन पहले तैयार करता है। सुबह चार बजे कैदियों को जगा कर नहाने के लिए। धर्मों के नुसार गीता पढ़ना कुरान पढ़ने के लिए कहा जाता है। फिर जलात कैदियों को फांसी के तक्ते तक लाता है। उनकी हाथ बानता है। मुँपर काले कपड़े से ढखता है। फांसी के फंदे को तैयार करता है। और रुमाल से शरा मिलते ही लीवर खीश देता है। फिर कुछ दिर बाद जेल का डॉक्टर उसका मेडिकल करके और प्रक्रिया के सारे कागस तयार करके फिर्शाफ परिवार बालों को सौंप दिया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान बोला नहीं जाता। सिर्फ इशारों ही इशारों में काम होता है और इसकी तैयारी एक दिन पहले कर ली जाती है। अपरादियों के लिए मौत की काली रात बहुत भयानक होती है। कहते हैं गुनिगारों की सुरक्षा कड़ी रखी जाती है और उनको पूरे रात नींद नहीं आती। अभी निर्ब्या के आरोपी तिहार जेल में बंध है। वैसे तिहार जेल में काफी लोगों को फांसी दी चाच चुकी है। 16 दिसंबर 2012 को घटी ये घटना ने सब को जगजोर कर रख दिया था। देश में सरदी जरूर थी, पूरा देश गुसे से उबल रहा था। निर्ब्या को बचाने की बहुत कोशिश की लेकिन सिंगापुर के अस्पताल में निर्ब्या जिंदगी को अलविदा कहकर हम सबसे दूर चली की। लेकिन जाते जाते इस दुनिया से इस जमाने से बहुत सारे प्रश्न छोड़ गई। पूरे देश को इस सुनवाई पर सालों से इंतिजार था। कोई देश की सिस्टम से सवाल पूछता था तो कोई देश की न्याय पालिका पर आकर इतना समभी जाने के बाद पैसला अभी तक क्यों नहीं आया। निर्व्या के आरोपियों ने कानून का सहरा लेकर अपने आपको बहुत बचाने की कोशिश की लेकिन कानून के फंदे ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। आई आपको दिखाते हैं दिल्ली की जनता इस फैसले पर क्या कह रही है। क्योंकि इतनी सारे रेप हुए उसके बाद में बिलकुल लेट हुआ है बहुत जल्दी होना चाहिए था यह जिन्होंने क्राइम किया है उनको तो सजा मिलनी बहुत ज़रूरी है। शे साल बद पैसला है। हाँ यह फैसला तो बहुत लेट हो गया है। यह फास्ट्रेक में अल्री होना चाहिए था जो कि बहुत देर कर दियुना देर करी है। इससे पहले भी जो भी बीच में कांड वा था उसका तो जल्दी फैसला हो गया है। तो पर देर आये दुरूस्ता है वाला मामला संजे है। हाँ यह ठीक। हाम बिल्कुल सहमत हैं। प्रोट में बिल्कुल सही फैसला दिया और ऐसे ही देना चाहिए। क्योंकि दिल्ली में जो महिलाएं वह सुरक्षित नहीं है। थोड़ा सा अंदेर होने पर ही। उन्हें घर से निकलने में डर लगता है। कि कहीं हमाय साथ को लूच मीटना हो जाए। घर से लड़कियां हो या बहु और बेटियों कोई भी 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 बहार से बाहर निकलता है। तब पुरा एक्दम दूओ लगा रहता है कि कब वो घर पे आयेंगी। उनको बार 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 परना पड़ता है। करके पूछना पड़ता है। जो घर से निकलते ही उनको बड़ा रहता है। कहा गये कहा क्या हो गया। अब भी भी हमें यह नहीं कह सकती कि हां उनको फांसी होने के बाद हम लोग महसूस कर सकते हैं। क्योंकि वो तो थे जो उन्होंने कर दिया। बात है कि हमारे गौर्णमेंट को कुछ करना बढ़ेगा। इस पर कंट्रोल्स लाने बढ़ेंगे। यह तो बहुत खुशी की बात है। अब हम लोग को भी अच्छा लग रहा है कि बहुत टाइम के बाद इसमें उनकी मातापिता को भी अच्छा लगेगा। ऐसे लोगों को तो तुरन तो सूट कर देना चाहिए क्योंकि हम लोग तो बहुत अंसेफ अपने बच्चों को लेकि इतना ज्यादा डर जाते हैं ना कि बच्चों को टूशन भी पास में तो भी छोड़ने जाने में डर लग रहा है। जो हमने इस पूरे मसले पर कानून के जानकार से बात की तो उनका क्या कहना था आप भी सुनेंगे। तो निष्य रूब से कोड एक नहीं इस सेम नेजर के और भी कैसिस अगर होंगे तो उन लोगों को हेंक किया जाएगा जो की बहुत ज़रूरी है। तो उनको छोड़ा नहीं जाएगा बकसा नहीं जाएगा। दो साल पहले तो सुप्रीम कोट ने ओर्डर कर दिया था कि इन जलादों को फांसी की सजा दे दो, लेकिन फिर भी फांसी की सजा नहीं हो रही थी, अब जाकर इस देश में निर्भया के कातिलों को फाइनली फांसी की सजा दी जाएगी, आंदोलन की भी बहुत बड़ी जीत मानती हूं, हर देश के निवासी की मैं कहीं न कहीं इसको एक चीत मानती हूं, क्योंकि जब निर्भया के साथ बलातकार हुआ था, पूरा देश सडकों पे आया था, मैं उस मा के जजबे को सलाम करती हूं, जिसने साथ साल तक उमीद नहीं छोड़ी, और हर दिन, हर मिनट लड़ती रही अपनी बेटी के नियाए के लिए, जज़ का भी मैं धन्यवाद करती हूं, कि अब इतने साल बाद ही सही, फाइनली उन्होंने इतना बड़ा निर्ने लिया है, और देश में अब ये जितने भी रेपिस्ट है, उनको मुझे लगता है, इस निर्ने से कहीं न अब राद करता है, उसे छे महीने में फांसी की सजा दीजे, ऐसा कानून बन है। इस फांसी से देश की महलाओं को ताकत मिलेगी, लोगों का नियाए विवस्ता में विश्वास बढ़ेगा, जिस गाउं के निर्भिया थी, यूपी के बलियास दिले की, वहां तो लोगों ने कहा, कि 22 जन्वरी को पूरा गाउं रोश्णी से नाहेगा, और दिवाली देश के बच्चों को लड़कियों को सबको पूरा समाज को धन्य बाते थी हूं, सबने मेरा साथिया, आज सबको इंसाफ मिला, 22 को फासी हो जाएगी, वह चार है थे, कि आज भी डेट लेले, फाइनली जलसा, ने सबका सुना, हमारा भी सुना, उनका भी सुना, और फाइ लेकि एक जरूर है कि इस तरह के हैवानगी करने माई लोगों के मन में एक डर जरूर पैता होगा, को कि चार-चार जब एक साथ लटकाए जाएंगे, तो आगे आने वाली पीड़ी भी सोचेगी कि नहीं हम क्या करें क्या ना करें, लेकि यह लंबा सफर जरूर था, लेकि इसका आनुभाव भी बहुत हुआ है, हमारे देश में किन-किन चीज़ों की कमी है नयाय के लिए, जिति इसका हमें बहुत आनुभाव भी हुआ अब इस तरह के गिनोना अपरात करने वाले दस बार सोचेंगे, पांसी के बाद निर्व्या की आत्मा को शांती मिलेगी, वहीं दोश्यों के वकीर ने कहा कि वह सुप्रीम कोर्ट में किरोटिप पेटिशन दाकिल करेंगे, लेकिन आपको बता दें किरोटिप पेटिशन क कोई फाइदा नहीं होता है क्योंकि यह सुनवाई खुले कोर्ट में हुई है हम आपको बता दें, पिछले 20 साल में सिर्फ चार फांसी हुई है दनेंजय चटर जी, 14 अगस 2004 को फांसी हुई इनका गुना था, नावालिक लड़की के साथ पहले इनको रेप किया था, और फिर बाद में उसकी हत्या कर दीती इनको इनसाफ मिलने में, जी हाँ, इस पूरी प्रक्रिया को ठीक करने में और इनको सजा सुनाने में, 14 साल लग गए अजबल कसाथ, 21 नवंबर 2014 को इनको फांसी हुई गुना था इनका मुंबई पर आतंग की हमला इनसाफ में चार साल का वक्त लग्या अबजल गुरू, 9 फर्वरी 2013 को इनको फांसी हुई इनका गुना ये था कि 2001 संसत पर हमले की इनोंने साजश रची थी इनको 11 साल लग गए इनको इनसाफ देने में याकूब मेमन, 30 जुलाई 2015 को इनको फांसी हुई इनका गुना ये था कि 1993 मुंबई धमाकों में इनका हाथ था और 22 साल लग गए इस इनसाफ देनी में कैमरमेन ललित कुमार, नवीन कुमार के साथ, उनाल शर्मा, एरार चौधी, सीस्या नियूज, दिल्वी फांसी की सजा सुनाए जाने पर गुनेगारों की मा कोट में रोने लगी लेकिन आदालत सबूतों से चलती है, भाबनाव से नहीं कानून के इसाब से इनसाफ होता है, फैसले में देरी हुई पर अंदेर नहीं ये सजा बहुत से लोगों के लिए एक नजीर बने की, और हैवानित करने से पहले कई बार लोग सोचेंगे हाँ अगर ये सजा बहुत जल्दी हो जाती, तो लोगों को और भी अच्छा लगता और फिलाल अमारे इस खास प्रोग्राम में इतना ही, देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहेगे CCN के साथ, तब तक के लिए नमस्कार